सो हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि सब मस्त होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे optimized night charging के बारे में कि ये जो ऑप्शन है इसका क्या काम है, क्या है इसका बेनिफिट, सब कुछ इस वीडियो में हम आज बात करेंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा और बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो फ्रेंड, सबसे पहले हम बात करें कि बहुत सारे लोग जो है ऐसे हैं जो रात भर अपने फ़ोन को चार्ज करते हैं और वो लोग ये सोचते हैं कि हमारा जो फ़ोन है, जब हमारा फ़ोन में हंड्रेड परसेंट चार्ज हो जाता है तब जो है आपका चार्जिंग ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट हो जाता है। तो इससे आप क्या सोचते हैं कि आप रात भर चार्ज करते हैं लेकिन आपका बैटरी पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो फ्रेंड्स, इससे क्या होता है कि आपका जो चार्जिंग है वो ऑटोमेटिकली तो डिस्कनेक्ट हो जाता है, लेकिन आपका जो चार्जर का वायर है, ठीक है, उसमें जो है हर वक्त करंट को फ्लो करता रहता है, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि आपका बैटरी में कुछ ना कुछ तो इफेक्ट ज़रूर पड़ता है, ठीक है, क्योंकि वो रात भर में चार्जिंग लगा ही रहता है। तो फ्रेंड्स, इसीलिए जो है realme वालों ने optimized night charging का ऑप्शन यहाँ पर दे दिया है। इसका क्या काम है मैं आपको बता देता हूँ। ये जो ऑप्शन है, अगर आप ये ऑन करके अपने फ़ोन को रात में चार्ज पे लगा देते हो तो फ्रेंड्स ये ऑप्शन सबसे पहले क्या करेंगे कि आप जब चार्ज करते हो, ठीक है, तो आप कितना टाइम तक चार्ज करते हो, मतलब कि रात में जो आप चार्ज करते हो ना, तो कितना टाइम तक आप फ़ोन को चार्ज पे लगा देते हो, तो ये सबसे पहले उसको ऑब्जर्व करेगा, ठीक है। मतलब एक खुद ब खुद वो रूटीन कर लेगा कि आप कितना टाइम तक अपने फ़ोन को चार्ज पे लगा देते हो, ठीक है। तो सबसे पहले ये ऑब्जर्व करेगा इसी को, और बाद में वो क्या करेगा कि उसका जो चार्जिंग स्पीड है, ठीक है, आप डेली जो चार्ज करते हो तो उसका जो चार्जिंग स्पीड है वो खुद ब खुद कंट्रोल कर लेगा। मतलब चार्ज होने में वो ज़्यादा टाइम लगेगा रात में। अगर आप रात में चार्ज करते हो, मतलब मान लो कि आपने 12 बजे अपना फ़ोन को चार्ज में दिया और 6 बजे तक आप फ़ोन को चार्ज से डिस्कनेक्ट किया, ठीक है। अगर आप डेली ऐसा करते हो तो क्या होगा फ्रेंड्स कि ये जो है खुद ब खुद उसको रूटीन बना लेगा कि मुझे कितना चार्ज स्पीड इसको देना चाहिए, तो उसी के हिसाब से ये चार्जिंग स्पीड को कंट्रोल करेगा और आपका जो बैटरी है उसका भी लाइफ बढ़ जाएगा। तो फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा ये ऑप्शन है, ये है Realme UI 2.0 में, ठीक है। अगर आपके पास Realme UI 2.0 का अपडेट है तो आपको ये फीचर्स मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। चलिए फ्रेंड, मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।